हेलो दोस्तों दिस इस उंदर सिंग मेरा अगेन हाउट को हिंदी के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत हैं आजका यह रिक्वेष्ट वीडियो बहुत बहुत सारे यूट्यूब कैसे पूछ तो आज के यह वीडियो में आपको यहीं बठाऊगा कि आप कैसे चैक कर सकते ऑधार काड में आपका मोगाल नंबर रिश्टर है या नहीं है और अगर आपका mobile number एश्टर नहीं है तो और आप कैसे अपने आधार card में mobile number जो है वो change कर सकते हैं या फिर update कर सकते हैं तो अगर आप जानना चाहते हैं कि यह कैसे करना है तो फिर आप इस वीडियो को लास तका देखते रहिए उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपने हमारा होटो हिंदी यूडिव चैनल अभी तक सब्सक्राइब ने क्या है तो यहाँ पर देखे राइट के लगरा सब्सक्राइब बिटन है आप इसमें क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लेजिए और यह आपको सब् में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो भी लिंक में लेगा पहला लिंक में डाल दूँगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आप उस लिंक में क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर इस वेबसाइट में आजेंगे तो यहाँ पर देखे यह मैंने एक पोस्ट डाल द Self Service Update Portal तो यहां पर देखिए आपने क्या करना है जो भी आपका अधार कार्ट नंबर है उसको आप यहां पर डालिए उसके आद यहां पर जो यह कापचा है उसको आप यहां पर डालिए और उसके आद send OTP में click करिए अगर आपका mobile number जो है वो registered है अधार कार्ट के साथ तो आपके पास OTP आ जाएगा ठीक है तो यहाँ पर हम क्या करते हैं जो अधार कार्ट नंबर है उसको यहाँ पर fill कर देते हैं तो यहाँ पर देखे हैं हमने दोनों details वन डालती हैं उसके आथ हम क्या करते हैं पर send OTP में click करते हैं तो जैसे हमने यंपर send OTP में click करा तो यहाँ पर देखे हाँ हमारे पास हमारा जो mobile number है वो registered है तो हमारे पास OTP आ जाएगा लेकिन हमारा mobile number registered है वहमें पता नहीं है कि हमारा कॉन सा वाला mobile number registered और जो OTP आया है वो पता ने कहां है तो अब हमें क्या करना है? Mobile number जो है वो change करना है अगर आपका mobile number registered नहीं है तो आपके पास यहाँ पर red color में एक message आगा कि आपका mobile number जो है वो अधार card में registered naina है किरपिया आप अपने nearest enrollment center में जाके उसको update करवा लीजिए तो इस type से कोई message आएगा तो आपने क्या करना है वहाँ नहीं जाना है आपने क्या करना है simply देखिए फिर से यहाँ पर इस post माना है और यहाँ पर देखिए आपने क्या करना है इस link में क्लिक करना है ठीक है आपने mobile number change वाले link में क्लिक करना है इसको भी में next type में खोल देता हूँ जैसे हम आते हैं तो यहाँ पर देखिए आपके पास option आता है कि यहाँ पर आपने क्या करना है अपना आधार card का जो number है वो यहाँ पर enter करना है और उसके आप जो mobile number आप register करना चाहते हैं उसको आपने यहाँ पर enter करना है और उसके आप send OTP में क्लिक करना है यह कापचा भी डाल दीजिए ठीक है कापचा डाल दीजिए तीनों details जो है आप डाल दीजिए उसके आप send OTP में हम क्लिक करेंगे तो मैं यहाँ पर enter card number जो है वो डाल देता हूं और यहाँ पर हम नया mobile number डाल देते हैं जिसको हम register करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए हमने तीनों details डाल दीजिए आधार number डाल दीजिए है उसके आद यहाँ पर हमने अपना mobile number डाल दीजिए है ठीक है जिसमें हम चाहरे हैं कि OTP आए और उसके आद यहाँ पर आपने क्या करना है और उस OTP को आपने क्या करना है यहाँ पर enter करना है one time पासफ़र्ट आया होगा ठीक है तो मैं यहाँ पर आप क्या करता हूं ओ-टी जो है वो यहाँ पर डाल देता हूं ति यह देखे हैं यह देखे सबस्क्राइब अमघ्राइब गर्वेलेन दिहकर वृअसे सबस्क्राइब ह § के आधार काट की डीटेल्स बिना उसकी इजाज़त के चेंज करते हैं तो आपको यहां पर दो साल की जो है वो सजा हो सकती है और दस अजार रुपे का जुर्माना पड़ सकता है या फिर यह दोनों हो सकते हैं तो आप एक चीज ध्यान में रखे कि आपने किसी की भी डीटे करना चाहते हैं उसको आप यहां पर डाल दीजिए तो यहां पर मैं मोवाइल नमबर डाल देता हूं जो भी हम रेइस्टर करना चाहरे हैं हमने यहां पर मोवाइल नमबर जो है वो डाल दिया है और उसके यहां पर हम क्या करेंगे समिट अपडेट रिक्वेस्ट में क्लि लीजिए इंस्टेक्शन पढ़ना बहुत जरूरी है ठीक है तो यहां पर आप इंस्टेक्शन पढ़ लीजिए कि कैसे कैसे आप इसको कर सकते हैं और आपको कौन-कौन से अब कशन पर पर आपके पास जो है यहां पर आपके पास आ चुका है तो इस रिकवेस्ट नमबर को आप रख लीजिए आप यहां पर से इसका प्रिंट निकाल सकते हैं यहां पर दूड़ोड कर सकते हैं किसी एक फाइल में और जब भी आपने चेक करना होग ठीक है तो मैं यहां पर से उसको print screen कर देता हूं, print screen मैंने कर दिया और उसके आद यहां पर देखिए आप क्या कर सकते हैं जब भी आपने change check करना होगा कि आपका क्या status है तो यहां पर देखिए आप अपडेट status में click करेंगे और यहां पर आप अपना aadhar card number डालेंगे और यहां पर update request number यहां पर डालेंगे तो आपको यहां पर से status पता जल जागा आपका mobile number जो है वो change हो जाता aadhar card में तो आपके पास एक message आजाएगा कि आपका mobile number जो है वो aadhar card में आप तो ऐसा करके आप क्या कर सकते हैं ओनलाइन घर बैठे क्या कर सकते हैं आपना मोबाइल नंबर चेंज या अपडेट कर सकते हैं तो यहाँ पर देखिए एक बात और मैं आपसे कहना चाहूंगा जब आप इस पेज में आये थे जहां पर यह मैंने वीडियो का पेज को लाइक कर सकते हैं ताकि आपको आने वाले जितने भी अपडेट्स हैं उनकी जानकारी सबसे पहले मिल जाए ठीक हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो यहाँ पा लाइक बटन में क्लिक करके इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तो को मुझे लिखके बताइए कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और कंपेटर इंटरेनेट मोबाइल और टेकनोलोजी से सम्बंदित लेटेस्टिप्स औंटिक्स तूटरियर्स हिंदी में और बिल्कुल फ्री में सीखने के लिए आप हमारा हाउट पो हिंदी यूटीब चै को मार इंटर से में आप हमारा हाउटे से Green झाल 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 झाल